si d symbolnier फ्राइंट्स थर्मा इंजिनिंग हीट ट्रांसफवर जो मेश मी तीन सो तीन सब्ज notify जिसमें की हम सट्रीम टर्वीन की बारमें स्टेडी करें उसमें कि हम हम कि वैंनसे डाइग्राम कि वाकड्न and efficiency of turbine के बारे में study करेंगे इसमें सबसे पहले हम velocity diagram को study करते हैं यह काफी exam point है उसे काफी important diagram है इसके base पे numericals भी आते हैं तो student को काफी confusion रहता है कि velocity diagram किस तरह से draw करेंगे किसी stream turbine के लिए तो आज हम इस velocity diagram के बारे में study करेंगे तो यहां पर हमने एक blade का section मनाए है BE हमने क्या बनाए है यहां पर एक blade का section बनाए है इस blade के section B के लिए जो B पर inlet angle है इस पर अगर हम tangent draw करें और जो इसका outlet point E है इस पर अगर हम tangent draw करें तो यह angle बनाते हैं इस center point से थीटा तो यह inlet angle बनाता है और फाई क्या बनाता है कि outlet angle बनाता है exit angle बनाता है तो हम यह बोल सकते हैं कि इस blade के लिए यह जो थीटा है यह तो क्या है इसका blade angle है at the inlet और फाई जो है यह जो फाई है यह क्या है blade angle है at the outlet तो थीटा और फाई इस blade के लिए inlet और outlet ये entry और exit क्या है ये blade angles है तो theta इसके लिए क्या हो गया blade angle at inlet at phi इसके लिए क्या हो गया blade के लिए blade angle at outlet तो ये क्या है हमने एक blade बनाई है blade का section बनाई है तो इस blade के section पर जैसे कि हम जानते हैं किसी भी stream turbine के अंदर nozzle से stream निकलती है highly pressure temperature के उपर और वो एक velocity के साथ में क्या करती है blade के उपर strike करती है तो हमने ये क्या बनाई है एक nozzle बनाई है इस nozzle से stream क्या हो रही है with velocity V निकल रही है absolute velocity V1 से निकल रही है और इस turbine की blade के उपर क्या कर रही है वो strike कर रही है तो ये V1 क्या है V1 is the absolute velocity है जो की नोजल से क्या और यह निकल रही है और टर्बाइन की ब्लेट के उपर क्या कर रही है इस्टाइ कर रही है तो वीवन इस दे एपसुलूट वैलोसिटी एड़ दा इनलेट वीवन इस दा एपसुलूट वैलोसिटी एड़ दा इनलेट जो की नोजल से निकल रही है और ये कितने एंगल पर निकल रही है अलफा एंगल के उपर निकल रही है तो ये जो v1 velocity आई है जो की आलफा एंगल पर निकल रही है नोजल से इसके दो component किये जा सकते हैं एक तो x-axis के आलोंग डाट इस अ वी 1 cos alpha जिसको कि हम क्या बोल रहे है velocity of world भी बोल रहे है इसको हम बोल देते हैं V omega 1 और इस V1 velocity का एक vertical component हो गया that is the V1 sin alpha जिसे कि हम क्या बोल रहे है Vf1 that is the velocity of flow means जो velocity absolute velocity V1 थी जो की inlet के उप़ turbine की blade के उपर क्या कर रही है इसके दो component हो गए एक तो V1 cos alpha और V1 sin alpha V1 cos alpha को हम क्या बोल रहे है velocity of world भी बोल रहे है means V omega 1 VW1 और V1 जो sin alpha है इसको हम velocity of flow भी बोल रहे है that is the Vf1 देखिए जो velocity V1 के हमने दो component किये हैं इनका क्या physical significance है तो जो V1 का horizontal component आया है VW1 that is V cos alpha इसको हम क्या बोल रहे है velocity of world भी बोल रहे है क्योंकि यह जो component है यह क्या करेगा इस turbine की blade के उपर क्या कर रहा है horizontally strike कर रहा है और horizontally क्या कर रहा है turbine की blade के उपर strike कर रहा है इस factor की वजह से यह जो turbine की blade है वो क्या करेगी rotate करेगी turbine की जो blade है वो क्या करें, रोटेट करेंगी और इसको क्या मिलेगा, एक वर्लिंग मोशन मिलेगा, तो V1 जो हमारे पास में वैलोसिटी, absolute वैलोसिटी है, उसको जो पर्टिकुलर factor V1ben ऐल्फा है, जिसको क्या है वैलोसिटी अ वर्ल बोल रहे हैं इसकी वजह से जो पानी की वीड पर आ रही है वो क्या करेगी गलायड हो करके बाहर निकल जाएंगी इसजीशिक्ट्र लाइक ब्लेट को गरेगी दौ करेगी पर निहीं है भैने को जाएगे की दोять वेलेकल्त करेगी दोग हो गया जिसकी करने देहुआ ग्रॉ करेगी और दूसरा फेक्टर हो गया हमारे पास में फ्लो हो गया जिसकी वज़े से टर्वाइन जो स्टीम है वो टर्वाइन की ब्लेड के उपर क्या करेगी ग्लाइट्स करती होई आउडेट से बाहर निकल जाएगी तो हम यह करते हैं हमने वी बनाया है यहां पर सबसे पहल क्रस्ट के गände की प्लेड जो है वो यू वैलोसिटी से क्या कर रही है मीन ब्लेड वैलोसिटी क्या कर रही है यू कर रही है मीन कर रही है तो इसके इस इनलेट velocity है वो क्या है U है तो inlet पर जो point B है हम मान सकते हैं कि यह U1 velocity से move कर रहा है और इसका जो E point है वह मान सकते हैं कि वह U2 velocity से क्या कर रहा है move कर रहा है तो हम इस blade की जो औरहाल जो mean blade velocity है वो U मान सकते हैं कि जो blade है वो क्या कर रहा है mean u blade velocity से क्या कर रही है move कर रही है तो जब यह blade जो है u velocity से move कर रही है और इसके उपा जो steam है वो v1 velocity से क्या कर रही है strike कर रही है तो यह जो turbine की blade होगी इसको क्या होगा यह feel होगा इसको relative velocity क्या होगी feel होगी क्योंकि जब turbine की blade खुदी यू velocity से मूँ कर रही है और उस पर जो steam आ रही है वो व्यवन velocity से आ रही है तो इस turbine की जो blade है उसको steam जो है वो क्या गरेगी एक relative velocity से आती वी प्रतित होगी that is the VR1 और ये जो VR1 जो होगी वो तो इस blade को steam जो है वो VR1 velocity से आतीव प्रतीद होगी और किस एंगल में प्रतीद होगी वो blade angle पर प्रतीद होगी blade angle कितना है in late के उपर theta है तो यह जो हमारा vr1 है यह भी क्या होगा theta होगा एक मैं वापिस इस बात को repeat करता हूँ कि जो turbine की blade है वो एक mean blade blade velocity से क्या गर रही है move कर रही है और जब turbine इस blade के उपर steam क्या कर रही है strike कर रही है absolute velocity तो v1 है बट turbine की blade पर यह turbine की जो blade होगी उसको क्या feel होगा क्या प्रतीद होगा कि जो steam में वो एक relative velocity से आ रही है that is the vr1 और vr1 कितना angle के उपर होगा जो की blade का inlet angle है blade angle है जो की इनलेट पर कितना थीटा angle है entry पर कितना angle है थीटा angle है तो जो vr1 जो है यह जो relative velocity है वो भी उसको प्रतीद होगी की थीटा angle के उपर वो आ रही है तो यहां हमने इसको क्या कर दिया थीटा angle के उपर जो हमने line draw किती है horizontal उसके हमने माल लिया कि theta angle के उपर वो क्या रहा है vr1 factor आ रहा है तो इस line को हम क्या करेंगे पीछे जैसे जैसे draw करेंगे तो यह जहां पर भी cut करती है वह एक हमर पस में क्या हो जाएगा point आ जाएगा और इसको हम arrow से show कर देंगे that is the vr1 that on at the angle theta तो जो हमारा a d वाला जो हमारा horizontal line है उसमें cd वाला जो part है और ac वाला जो part है यह दो अलगले vector को क्या कर देंगे शो कर देंगे तो जो cb है हमारे पास में वो तो vr1 शो कर रहा है और जो ac वाला part है वो हमारे velocity at theta तो हमारे पास में देखिए कौन को से velocity आ गई है inlet के उपर एक तो absolute velocity of steam at inlet that is the v1 at angle alpha that is the nozzle angle इसको nozzle angle भी बोलते हैं इसके दो vector हो गए है एक तो v omega 1 v w1 और एक vf1 velocity of world of velocity of flow another is the relative velocity at angle theta that is the blade angle at inlet relative velocity और यहां पर हमने क्या कर दिया यह जो blade velocity है उसको u1 को हमने यहां कर दिया शो कर दिया तो यह हमारे क्या होगे एक inlet triangle ट्यार हो गया है a b d c और a यह हमारे क्या होगे एक inlet triangle ट्यार हो गया है तो हम यहां पर जो इसके relative velocity है vr1 इसको लिख सकते हैं vr1 बराबर क्या होगा v1 minus u1 जो absolute velocity है v1 minus u1 वो क्या हो जाएगी इसके relative velocity हो जाएगी तो अगर हम u1 को इधर लेके आ जाएगे तो क्या हो जाएगा v1 बराबर क्या हो जाएगा u1 plus vr1 तो जो v1 absolute velocity है उसका arrow किसके बराबर हो जाएगा u1 इसके direction भी यही है u1 plus vr1 तो u1 plus vr1 किसको show कर रहा है v1 को show कर रहा है तो हमने क्या कर दिया inlet के उपर यह velocity triangle बना दिया है अब हम बात करते हैं velocity triangle at outlet तो जब यह steam जो है यह जो steam है turbine की blade पर strike करेगी और glide होते वह बहार निकलेगी तो इस सबसे पहले क्या होगी vr2 velocity से जाती ही प्रतीत होगी क्योंकि जो turbine की blade है वह भी क्या करें u velocity से move कर रही है तो अब हम जो turbine की blade होगी उसको यह होगी कि steam outlet पर vr2 velocity से जाती ही प्रतीत होगी आते वक्त तो उपर जो blade angle that is the five तो जो vr2 जो है यह vr2 है यह कितना angle बनाएगा five angle बनाएगा तो जो हमारी vr2 है वह five angle की उपर बार निकलेगी तो यह तो गए इसकी relative velocity तो जो absolute velocity होगी वह कितनी है v2 v2 is the absolute velocity वी तो जो absolute velocity होगी हम माल लेते हैं वह किसी angle बीटा पर है जैसे कि inlet के उपर absolute velocity alpha पर दी है हमने इसी तरह माल लिया कि absolute velocity जो है relative velocity है वो किसके बराबर होगी v2 minus u2 के बराबर होगी तो यह जो यह जो वेक्टर है जो हमने triangle बना रहे है इजी एच और इस इजी एच जो यह जी है एच लाइन इसके अपर हमने absolute velocity टॉक कर दी चिसे कि हमारे पर में point क्या आगया f आगया और angle कितने पर आगया बीट पर आगया तो यह gf है यह किसको शो करेगा इसकी blade की velocity को शो करेगा that is the u2 तो vr2 vr2 plus u2 बराबर किसको शो कर देगा यह absolute velocity को शो कर देगा तो यह outlet तो यह जो हमने outlet triangle ड्रो किया है e g h और इसके उपर एक point आगया f तो इसमें e g तो relative velocity vr2 शो करेगा और यह जो gf है यह किसको blade velocity को शो कर देगा u2 को और जो v2 इसके दो component हो गए vf2 और vw2 velocity of world और velocity of flow at outlet तो और जो v2 है कितरे एंगल के उपर है ? बीटा एंगल के उपर है और eg जो vr2 है वह कितरे एंगल के उपर है ? फाई एंगल के उपर है फाई की है blade angle at the outlet और बीटा के है हमने पास में absolute velocity जो कि ए आउट लेट पर है उसका angle ह एक्जिट के उपर तो यह वेलसुटी ट्राइंगल हमारा आउट्डेट के उपर क्या हो जाता है तैयार हो जाता है तो इस तरह से हमने क्या किया एक ब्लेड के लिए इनलेट वेलसुटी ट्राइंगल और आउट्लेट वेलसुटी ट्राइंगल हमने क्या कर लिया तैयार कर तो अब हम अगर इस चीज को लिखना चाहें कि इन लेट पर जो ब्लेट वैलसुटी कितनी यह यू नहीं और इसको माल सकते हैं यह the mean blade velocity U mean blade velocity अगर U1 wherever U2 है और वो equal to UK तो हम इसको माल सकते हैं कि mean blade velocity है V1 हमारे पास में क्या दा jet velocity या steam velocity को jet आ रहा है steam jet velocity है coming from the nozzle इसको क्या हम absolute velocity भी बोल रहे हैं alpha is the nozzle angle alpha क्या है nozzle angle है theta theta onenrid8 doe afvene ब्ञेटे अंट्रांस अंगल तो था मूविंगूविंग ब्लेड है और वीवन जो था हमारे जो एपसल्ट वैलोड़ सुटी थी उसके दो ऒेक््टर कर दीये थी एक दो एक त्षाल जिसको को यृँट ऐड़ posted or gay VW1 और दूसरा हमरे बार स्रक्टर कहा था V1 साइन आलफा जिसको के हम वह बहुत है वैलसुटी ओफ फ्लो यह दा V1 एड़ा इनलेट तो वीवन के दो कंपोनेट हो गए थे वीवन को से अलफा वीवन साइन आलफा वीवन को से अलफा कहा था वैलसुटी ओफ वैलसुटी ओफ एड़ा इनलेट इसको VW1 से बताया था और दूसरा वीवन साइन आलफा जिसको के हमने वैलसुटी ओफ फ्लो बताया था और वीवन से और बता रहा एड़ा इनलेट नेक्स्ट कहा था VR1 Vr1 का था relative velocity at inlet 5 5 परावर का था exit angle to the moving blade exit angle to the moving blade Vr2 is the relative velocity at the outlet V2 is the absolute velocity at the outlet Vf2 is the flow velocity at the outlet V2 के हमने 2 component करती है थे Vw2 और Vf2 Vw2 के velocity of world at the outlet and Vf2 के velocity of flow at the outlet और theta और Vक है हमर पस में moving blade angle है हमर पस में moving blade अंगल है यह कह आउटलेट है आउटलेट तो जितने भी पॉइंट्स थे उन सब को हमने क्या कर लिया डायग्राम में समझ लिया पहले सारह सारह में डायग्राम में समझ लिया और यहां हमने सारे सारे डाइग्राम में समझ लिया और हमने यह क्या कर दिया एक एक पॉइंट को लिख दिया अब हमने जो यह डाइग्राम बनाए है इनलेट वेलोसिटी ट्राइंगल और आउटलेट वेलोसिटी ट्राइंगल यह हम कह सकते हैं वेलोसिटी ट्राइंगल ए Combined, Inlet or Outlet, Inlet or Outlet पर हमने जो V IRACYले ट्राइंगल बना है, उसको Combined बना दिया, हमने एक साध बना करदी है जिसको के हमने जिसको Numerical Sol strate करने में बड़े तो वि यह हमने क्या बना दिया, देखें, सब से पहले हमने क्यों क्या कर दिया,now का झातरी है, ML ड्रो करती है जिसको के हमने बता दिया U1 इकोल टो U2 बरावर U अगर U1 बरावर U2 बरावर U है तो हमने ML एक लाइन शो कर दिया किसकी mean blade velocity U की फिर हमने का कर दिया यहां से देगिए एक alpha angle पर V1 ड्रो कर दिया और L से हमने alpha angle पर V1 ड्रो कर इसको आगे बढ़ा दिया arrow को और यहां से डॉटर करके हमने यहां से बढ़ा दिया तो यह factor तो कितना आगया VR1 और यह factor कितना आगया V1 और V1 जो हमने पास absolute velocity ती उसका एक उपर जो horizontal वेक्टर आगया कितना आगया V1 आगया तो हमने इसे हमने एक Lाइन ड्रो कर दी कितना एंगल के ऊपर थेटा एंगल के ऊपर आल्फ हमको पता यह नोजल है थेटा हमको पता हीए blade अंगल है आइलेट, यह दोनों पंट यहां मिल गए, इन दोनों पंटो को हमने क्या कर दिए उपपर वर्टिकल लाइन टौकर दी और मल को अगे बढ़ा दिया तो यह जो पॉइंट आगे हम्ट में क्या हो गए, पी आगे है, वी वन के दो component हो गए एक तो VF1 हो गया और इसका एक वर्टिकल सोरी होरिजन्टर component हो कितना VW1 हो गया इसी तरह हमने क्या किया कि जो M point है इस M point से एक line draw कर दी कितने angle के उपर 5 angle के उपर वो किसको show कर रही है VR2 को show कर रही है 5 के हमर पास में blade angle है at the exit और VR2 के हमने relative velocity है VR2 इसी तरह हमने क्या किया जो L point है उससे हमने क्या कि बीट एंगल के उपर एक line draw कर दी जो किसको show कर रही है V2 को show कर रही है absolute velocity at outlet को show कर रही है यह दोनों point कहां मिल गए S के उपर मिल गए है इस से हमने vertical line draw कर दी और ML को हमने right side के अंदा horizontal draw किया तो जहां पर मिल गया हो आर बन गया है तो हमारे पास में क्या बन गया यह तो यह जो VR2 है यह VR2 को show कर दिया MS और LS वी टू को show कर दिया तो जो हमारे पास में वी टू हो क्या थी absolute velocity थी कितले angle के उपर बीटा angle के उपर इसके दो component होगए एक तो VF2 और दूसरा VW2 VW1 और VW2 दोनों के वर्ल वेलोसिटी है वी टब्लूवन तो वेलोसिटी अड़धा इंलेट है और VW2 वर्ल वेलोसिटी अड़धा आउटलेट है दोनों की direction के अपोजिट दिलेक्शन के इन्दर है, इनका अगर टोटल को मिला दिया जाया है, तो यह कितना जाता है, VW बन जाता है, VW 1 प्लस VW 2 बराबर क्या बन जाता है, VW, velocity of world बन जाता है, तो यह हमने क्या किया, inlet, velocity triangle add to inlet, and velocity triangle add to outlet, उन दोनों को क्या कर दिया कंबाइंड बना दिया इन दोनों को मिलकर हम ने क्या मना था कंबाइंड बना दिया और सारे एंगल इसके इंदरा में शो कर दिया देगे नोजल एंगल एलफा शो कर दिया थीटा ब्लेट एंगल एड़ता इनलेट शो कर दिया फाई ब्लेट तुछ कर दिया तो हमने सारे सारे जो भी फेक्टर्स दे हुको आँगा ळाइग्राम के अंदर क्या खर दिया तुम नेउस्ट रण्गuu पर हम जिसके अनोधर aş्टरस है you approach यह वारे में भी क्या करेंगे लिए The के लिए velocity डाइग्राम को study करा और उसे हम combine डाइग्राम हमने क्या क्या बनाया नेक्स टन की उपर हम work done and efficiency of turbine की बारे में क्या करेंगे study करेंगे और numerical solve करेंगे thank you